आज की प्रोग्राम समझाने की यह कोर्स करेंगे कि इसके लिए एरी लिस्ट करेंगे इसके लिए एरी लिस्ट हम एक method प्रोबाइट किया है एड़ आल मेठ़़ इस method की help से हम दो एरी लिस्ट के element को आपस में जोईन कर पाएंगे कैसे इसको पूरिंग की हेलप से समझने की कोसिस करते, तो सब सब लिखेeremos अर्री लिस्ट क्रेट करेंगे, ओके और यहां जूंद डाटाइप लिए इंटीजा लेंगे, simply ट्रीर डाटाइप हमारा है और इसका हम देते हैं पहले को उलस्ट कुलन equal new operator array list semicolon और पहले array list में हम element को add करेंगे list1 dot add ओके और इसमें हम देजिने है 12 and list1 dot add 22 list1 dot add 55 list1 dot add 988 तो यह हमारा कुछ पहले array list में हमने एट किया और इस element हम सिंप्ली हम से पहले print कराएंगे ओके तो system dot or dot print ln of list1 के हम जितने भी elements को print करेंगे अब हम एक second array list यहां पर create करेंगे और इस array list की में element को again add करेंगे करेंगे और इसमें इसमेंगे data type लेंगे वो integer ही लेंगे and जो मारा इसका list2 नाम से add 66 list2 dot add 88 semicolon यह हम कुछ element को array list2 में add कर दे ओके इसके भी element को में से पहले प्रिंट करेंगे system.or.println और यहां पर हम से पिर देंगे list2 अब जो हम कोने लिखने जा रहे हैं इन तो array list को आपस में join करने के लिए करेंगे list1 dot add all method की help से हम यहां पर two array list को join करेंगे list1 dot add all इस bracket में हम रहेगा list2 इसकी help से हम two array list को join कर पाएं एक single line की code से I hope आप इस समझ पाए होंगे simply आप हम रहे हैंगे system.or.println और यहां पर हम यूज करेंगे list1 को ओके जो कि list1 जो है one में list2 को append हो गया है ओके I hope आप यह समझ पा रहे होंगे जैसे हम प्रोग्राम को यहां compile करेंगे simply हमारा data level output हमें मिल जाएगा ओके तो हम यह देखते हैं कि जो हमारा list1 का element है यह पहले आया है and second list2 का element की दोनों आपस में join हो गया है I hope आप यह समझ पा रहे होंगे कि array list में two array list को आपस में कैसे join कर पाएंगे इसके लिए हम simply add all method को use करते हैं और इसकी help से हम two array list को आपस में join कर पाते हैं के लिए रहतक है रहतक है